हेलो एवरिवन वेलकम आल आप यू इन दिस जैयम अकडमी सो दिस रूपियस मार फ्राम आजरपुने और अपने स्टेस्टिकल मेकनिक्स का लेक्चर वान और लेक्चर टू अपलोट कर चुके हैं यहां पे हम लोग कंसेर्ट भी कंसेर्ट भी प्रॉब्लम से एक स्रीज चल जैसे कोई बोश्चन पुशागी है जैब में किसी यह जैस्ट भी किसी यह तो उसके आसपास से और किस तरह बोश्चन बन सकते हैं उनकी भी हम बात करते हैं तो हमने स्टेस्टिकल मेकनिक्स भाला टॉपिक सुग किया इसके दो लेक्चर अल्रेडी चैनल पर फ्रॉड हो आप हमें वाट्सब कर सकते हैं साथ ही जो लोग नए हैं सबस्क्राइब नहीं कि हैं चैनल को सबस्क्राइब कर लें और अई शुरू करते हैं अपने लेक्चर 3 ठीक है और आज जैम के चितने भी स्टेट मैक पर कुश्चिन पुशेगी है वह कंप्लीट हो जाएगा हमने वाकंवन याँ ल्यूँक्याद वाट जैम 2020 से श्क।ंद फैंपर का सब्सक्राइब श्क्राइब करके जेंपन सब्सक्राइब लक्षर ने डिकर process सब्सक्राइब करते हैं कुछिन है जम 2013 में 12 में पुछा गया था ठीक है when the temperature of a black body is double temperature को जब डबल किया जा रहा है then the maximum value of its spectral energy density with respect to that at initial temperature would become दोस्तों कहा रहा है कि एक black body है चली इसको situation माल लेते हैं इसका initial temperature हो ना T initial कितना है माल लेते हैं चली T1 माल लेते हैं या T माल लेते हैं initial temperature कितना है T माल लेते हैं और when the temperature of a black body is double अपने से हमलों initial temperature को से माल लेते हैं कि initial temperature ब्लाक बोर्डी गट्टी है और final temperature जो है दोस्तों कितना हो जा रहा है डबल हो जा रहा है आप देख पा रहा है ना 2 T हो जा रहा है तो यह हो गया equation 1 & 2 अब अपने को कह रहा है कि क्या होगा then what is the maximum value of its spectral energy density with respect to that at initial temperature would become तो पूछ रहा है कि final energy density क्या होगा final energy density क्या होगा अना with respect to with respect to initial one with respect to initial one दोस्तों आपको मालूम होगा since in the case of black body in the case of black body spectral energy density को यह से रिपर्जन परता है और यह directly proportional होता है T to the power 4 क्योंकि आपको मालूम होगा e equal to the sigma ea T to the power sorry power इतना होता है power permit area जो होगा वो कितना होगा आप देख सकते हैं कि यह यहांसे घड़ जाएगा and यह power permit area is spectral energy density sigma e T to the power 4 so u directly proportional to T to the power 4 ठीक है that means u is equal to a propensity का sign अगर हटेगा equal में करमट होगा तो एक कोई constant आगा माल लेते हैं कोई constant किया है और T to the power 4 is equal to constant यहांसे लिख सकते हैं then part target means इसका मतलब है कि देखे हम आपको किसला class से बिताया थे कि कि किसी भी quantity अगर कोई भी quantity is equal to constant है इसका मतलब है कि इसका different component वराबर होगा इसका मतलब है कि e1 by T1 का power 4 must be equal to e2 by T2 का power 4 must be equal to e3 by T3 का power 4 and so on तो इसको क्या करते हैं मिटा लेगे इस फर्मॉला को विच करते इस e1 को उठाए को अधर लेजे T2 को उठाग यहां पर लेए इस e1 को उठाए को अधर लेजे तो क्या बन गया दर e2 by e1 और T2 का power 4 को उठाग यहां पर लेए T2 का power 4 by T1 का power 4 तो इसको चलिए ठीक से लेख लेख लेते हैं e2 by e1 कितना हो जाए दोसको T2 by T1 पुरा का power 4 ऐसे लेख सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि हम लोग पहुँच चुके हैं अपने आंसर कर तक इसको यहां से रख कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहां ही पे आप देख लेजिए e2 by e1 is equal to final temperature T2 कितना है 2T और initial temperature T1 कितना माला है तो 2T by T का power 4 तो दोस्तों यहां से T T cut ही है 2 का power 4 कितना होता है 2 2 2 तो 2 2 जा 4 2 2 जा 16 ते 16 आगया इसका मतलब क्या है दोस्तों e2 जो है वो 16 टाइमस है e1 का यानि कि यह हमारा क्या है final energy density final energy density e1 क्या है initial initial energy density final energy density 16 टाइमस है जो question में हमसे पुछाता है तो correct option क्या होगा c 16 टाइमस टीक है I hope कि आपको समझ माया होगा और आज देखते है next question इस तरह के question आते रहते हैं तो इसको आप याद रखें पाउर इक वार जैसे अभी हमने लिखा आप यह याद रखें power equal to sigma e8 t upon 4 टीक है यह होता है black body का case में हम अदा रहें किस तरह रही portion बनते हैं इसको टीक होता है power equal to sigma e8 t upon 4 तो यहां से एक यह बनता है कि और एक होता है p by एक उठाएक उदर लें तो बच्छा sigma e8 t upon 4 तो यहां से e equal to sigma e8 t upon 4 तो अभी हम लोग देखें e1 by t1 power 4 is equal to e2 by t2 power 4 तो यह relation है इसको किस तरह question आ सकता है हम लोग देजिए कई बार इस relation to you question आता है मान लेजिए आपसे कहा दे कि temperature constant है क्या कहा दे temperature constant है तो यह क्या बनगा दोस्तो power by e is equal to sigma e चलिए sigma e और एरिया को क्या लिख सकता है 4 by r square और यह t upon 4 तो दोस्तो power by r square is equal to क्या बन जाएगा sigma e 4 by t upon 4 सिग्मा इस्टिफें constant है e यह भी constant है 4 by constant है और t अभी temperature constant बोल दिया है तो कई ऐसा case से कोशे होता है इसमें temperature constant खे देता है तो यह पूरा temperature बिलके constant हो गया क्योंकि black body 2D नहीं हो सकता है black body 3D होगा तो 3D होगा उसका area और उस black body का radius r और यह power अटेगा तो P by r square is constant इसका मतलब किया है तो P1 by r1 square must be equal to P2 by r2 square तो यहां से देखिए power or radius of black body में listen मिलगा जिसे अभी question पुछाता temperature or energy density में उससे तरह से power or radius को भी question पूछ सकता है पूछ नहीं सकता है बहुत बार पूछ चुग exam में तो उमीद है कि आप इस तरह लाया होगा आए देखते हैं next question दोस्तों यहां से और भी question बन सकता है जिसे बिना slow में आपको पढ़ाएं थे कि लेंडा T is equal to constant हाना तो यहां से क्या मिलेगा देखिए तो T equal to constant by lambda तो होसे कि तो इस T को lambda से और replace करते हैं हाना यहां पर देखिए U है और T का power 4 T का power 4 को क्या लिख सकते हैं some constant C by lambda का power 4 तो यह बन जाएगा is equal to constant तो यह देखिए क्या बन जाएगा U into lambda का power 4 is equal to constant multiplied by constant का power 4 that is always constant देखिए यहां से भी एक रिसन आया U lambda का power 4 equal to constant इसमतर U 1 lambda 1 का power 4 equal to U 2 lambda 2 का power 4 में भी आपसे रिलेशन कुछ सकता है तो इस तरह के question के लिए आप त्यार रहे कल हमने इस formula पे आपको एक question मुझा ने यह वीनस फान हुआ है lambda t equal to constant यह IC को कुछ लोग maximum wavelength lambda max into t equal to constant बहते हैं ठीक है तो यह आप दो तरह के question के लिए आपको समझ में आया होगा दोस्तों next question जो है हमारा chemical potential से है next question jam 2008 का है jam 2008 का है पुछा है कि chemical potential chemical potential new in case of both science teenage उसको इसमें option दे रखा है 0 option फिर दे रखा है negative और 0 c में दे रखा है only negative और d में दे रखा है positive ठीक है दोस्तों मैं आपको बता जिता हूँ कि जो new है यह negative होता है आपको याद रहे आपको याद रहे कि photon की बहुत है photon की बहुत सकता है photon एक बहुत पार्टिकल है यह बहुत पार्टिकल है like photon for example photon उनका या तो 0 होगा या तो negative होगा Maxwell पार्टिकल होगा chemical potential negative होगा और यह सिर्फ positive होगा फर्मीट्राइब के केस में फर्मीट्राइब के केस में फर्मीट्राइब के केस में क्या होगा दोस्तों positive होगा for example electron, proton, neutron, ETC होगा यह सारे फर्मीट्राइब के spin हाप होता है दोस्तों Maxwell-Boltzman में जो बहुस आइंस्ट्रिक केस में जो spin होता है वो integral multiple होता है 0, 1, 2, 3, 0 and Fermi-DRAC के केस में जो spin होता है वो दोस्तों हाप का integral spin होता है 1 x 2, 3 x 2, 5 x 2 यह अपकोर्स-मैनस अब लगा सकता है positive negative कुछ भी हो सकता है clear है? तो like song तो this is the basic difference यह आपको classical है Maxwell-Boltzman classical है यह जो है यह quantum यह classical है और यह quantum है तो यह distinguishable होगा यह distinguishable होगा लेकिन यह जो है indistinguishable होता है indistinguishable होता है indistinguishable होता है मतला classical particle यह को आप अलग-अलग naming कर सकता है यह एक पार्टिकल का नाम दे दिया दूसरा है वह B तो आप सबको अलग-अलग distribute कर सकता है distinct अलग-अलग है लेकिन यह बहुत साइंस्ट्री नो फर्मिट राखके स्वरी symmetric होता है symmetric होता है और फर्मिटि राखके case में finding बात हो गया एंटेट्रिक होगा है क्लाशिकल रहे सब्सायद का मतलब नहीं तो बहुत सब्सक्राइब केसमेटरिक वेफ हैं थरमिटरा के इस लिएसन को कोई वेबफंसल सडिस्टाइब कर रहा है तो सिमेट्रिक होगा ठीक है और साइ आप माइनस एक्स एक्स बन जा रहा है तो यह वेबफंसल ज्या ओद जो अद जो एंटिसमेट्रिक होगा आप यह बहुत वेव नौन आप पहली बाती परिच्छी थे इस तरह और इभन फंसल से यह से आप और इभन फंसल पढ़ते हैं अल्जेवरामें similarly wave function के case में अपने anti symmetric or symmetric wave function पढ़ते हैं same property को यह लुप फोलू करते हैं कि अगर wave function है मालेजे कोई Si of x wave function e to the power minus x square e square अगर x को minus यहां पर रख दी तो यह minus of x square कोई फार्ख ने पढ़ेगा इस case में दीकिए Si of minus x equal Si of x आने वाला है क्योंकि यह x square minus of x से जाउसु plus of x square ठीक है तो इस case में जो wave function होगा यह कैसा होगा? symmetric wave function होगा कैसा होगा? symmetric wave function होगा लेकिन अगर negative भी आ जाता तो एंटी सेमेंट्री होथा आस अगर तो हम आपको समझ माया होगा? I have any question कि इस question का फिलाल answer क्या होगा? बहुत साइंस्टों की case में व्यूव क्या होगा? या तो negative होगा है या तो 0 होगा यास नेक्स्ट वस्टों दोस्तों जैन्स्टेम 2005 से है जैन्स्टेम 2005 में question किश अधा इस लिए मैक Film question था विच व लेवेवेशलग यूवलेश्टमें वी इंटरैक्ट which अभ दे विश व्यूवेशलग फिर फेलिए पेलिए इस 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 आती है ? इस कि फिर फोल्व इस इस आती है ? एक लिए यह लिए यह ब मुंसीत है ? इस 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 त्रिम सेल परिदध है ? आवे मيرة मैं अमाच्छमय ओल्षमी पोड़िम इन वीज अड़िम इस खैपसके बीड़िम इन आफ अपसर लार में के सैट इंग आफ़िम्टी अग्वप सिंग energy state at 10.25 Kelvin, the integral spin particles, कि अबेर वो सायंस्टेन एस्टेटिस्टिक्स और दी में है प्रोटांज और वेडरा के स्टेटिस्टिस्टिक्स ओके तो इस वाल जा कुश्चिन इस लास्ट इंचें 2005 जब शुरू हुआ था 2005 में फर्स्ट टाइम कंड़क्ट वा था और समय कुश्चिन पुछा था कि इनने से कौन सा गलत है इंकरेक्ट है ना तो देखे सबसे पहले लिए बोला है कि इन-Distinguisable Particle होँ मैक्सोयल बॉल्जमेन स्टिटिस्टिक का मतलब क्लासिकल फारि इसटिंगेस्टिकल कर सकते हैं यह से आप ग्लासिकल मेंग सपड़कर क्या है एक बोड़िवा स्फाइप के जी का बोड़े बड़े बोड़े बोड़े होती है तो उनको आप अलग अलग द यह देखके कर सकते हैं परचान सकते हैं लेकिन इस परते हैं पर क्लासिकल आप देख सकते हैं मितलब वह हुआू quantum के लिए है तो उस case में मोग particle को नहीं देख सकते हैं तो इन होते हैं तो यह जो हमरी option है यह क्यों हो गया क्योंकि Maxwell क्यों देख सकते हुं यह इसे क्यों होले नहीं देख सकते हैं कर सकते हैं यह बागी option में क्या है सच चीज रखाया जिसको आपको जानना है हो सेगे इस पर आपको solution आ सके इसा कि अपने वीडियो के पहले में ही कहा था कि यह सीरीज है concept with problems problem सिर्फ solve नहीं करेंगे यहां पे उससे related जो भी concept होंगे उसको भी आपको डिसकुस करेंगे दोस्तों देखे रसल होता है क्या है बोस गेस केस में क्या होता है एक कंडंसेशन आपने सुना होगा बोस आइंस्ट्रीम कंडंसेशन ठीक है आप जैसे क्लास नाइन में जब फर्स टाइम पढ़ता है स्टेट ऑप मेटर आपने पढ़ाँके सवुलिक्विध रसप्राइन संसेशन ख़ाए घाल होता कि तो यहां पर दो फार्टिकल्य सब्सक्राइब के तेंपरेचर ते हैं और पर कि ऑड़िए लो चाल्म के जिस्टाइव कि हुड़ा के एक लीजचिय स्टाइब टैंपरेचर किरें जीरोमिन पर कर दें तो सिच्वेशन कि और कि युटकिन यह उतिकर आ Has कि इसमें से मालने जी की पार्टिकल ऊठके आ एक रहा गया जाया रहा पर एक पार्टिकल रहा जाए और यहां पर एक पार्टिकल था और गड़ी तो एक दो तीन चार पांच बतलब तोनों किक पार्टिकल मीचे उठके आ जाएगा ठेक है तो होता क्या है कि T equal to zero Kelvin पर जो maximum number of particle हो कहां पर पाई जाते हैं Ground state पर पाई जाते हैं और एक छोटा सा number of particle fraction of small number of particle other state में पाई जाते हैं higher state में ठीक है लेकिन maximum mostly 95-97% particles जो ग्राउंड state पाई जाते हैं और इसी को बोलते हैं Bose Einstein condensation के system condensate होगे किसे एक particular temperature पर थे गया तो इसका मतलब यह तो नहीं हुआ कि T equal to zero Kelvin पर सारे higher energy state के particle ground state पर जाते हैं ऐसा नहीं होता है ठीक है ना सारे जिसे jam 2020 में quantum में एक स्वाल पूछा था कि 5 electrons उनका energy निकालना था और वो system at T equal to zero Kelvin पर था है ना हाप integral is spin particle थे याने electrons थे लाइक तो electrons अगर हैं और T equal to zero Kelvin पर हाला कि फर्मिट्राग फोलो करते हैं क्योंकि हाप integral है तो T zero Kelvin होने का कभी मतलब नहीं है कि सारे particles आपके ground state पर आजाएंगे ठीक है लेकिन हाँ maximum particle आपके ground district पर lowest energy district पर आजाएंगे तो यह हमारा गलग स्वरी स्वरी और पार्टिकल्स होंगे कंडन से संगे केस में वह सारे पर दियान को दिया तो हम पर इन जेनरल ऐसा नहीं होता है कुछ fraction रहा जाता है लेकिन अगर ideal बहुत करें तो idealism के case में ऐसा हो सकता है लेकिन इन जेनरल reality में आजान होता है लेकिन ideal के case में सारे पार्टिकल्स को ऐसा एजियूम करते हैं कि ग्राउन इस्टेट पर आ चुका है तो ideal के case में में इस बाद को धियान ने दिया था यह साही होगा अब में इसाहा होता है दोस्तों आउपको पताएं थो अब इस पहले वाला कोश्य दूर्शन में फर्मी ड्राग इन्टेंट फॉलू करते हैं और बो संस्टेन इस्टेटिक्स वाले पार्टिक रोग क्या होते हैं ओल्ली इंट्टेटर नहीं होते हैं वह ग्ट i'm sorry yes integral spin integral spin का मतलब 1 by 2 plus minus 3 by 2 plus minus 5 by 2 यह जो हमँद फोलो करने माल है integral spin सब्सक्राइब करते हैं या फिर वह पार्टिकल वह संस्टेटिक्स को फोलो करते हैं बार वार हम मिस्टेक कर रहे हैं हाप इंटेग्राइब इंटेगराइब करते हैं अब कि इंटेगराइब करते हैं इंटेग्राइब स्ट्रोलो करते हैं और आप्शन दी में किया दोस्तों प्रोटोन और फर्मी ड्राइब स्ट्रिक्स अभी आपको वने बताया था कि फर्मी पार्टिकल या फिर यह लोग फर्मी ड्राइब स्ट्रिक्स फोलो करता है दोस्तों फर्मी ड्राइब स्ट्रिक्स तरह से भी सिस्टीं सही है दोस्तों है अगे है और नहीं है यह लास्ट जैम 2005 से शुरुआ था और 2005 तक इतने सारे क्वेश्चिन पूछे गिये थे जो लेक्चर 1 और 2 अप्लोड हो चुके हैं अगर आप नहीं देखें तो आप में रिट्विक चैनल पर जाके देख सकते हैं और यह लेक्चर 3 आ जब यह अप्लोड हो लिए अने वाले 2020 जम के लिए उसके साथ हम लोग उसको शुरू करेंगे लेक्चर 4 में लोग अभी तक नहीं देखें आप आगे दो लेक्चर देख सकते हैं और नॉट सुना सकते हैं इसको रख सकते हैं बार बार रेजिएं करें अच्छा लेक्चर 1 पर हमने लिखा था आप जाके यहर आपको मैंने बदा दिया थारे कोश्चन पर कियो किस एक्जाम का और केसी आर का है आप प्रोपरली कोश्चन लेकले अपने नॉट गूट पे फिर सॉलूशन लेगा ठीक है और जो भी फालतू का चीज बता रहे उसको भी नॉट करते चले और प्रोपर ए एक्जाम में जो भी कोश्चन आएंगे उम्मीद करते हैं कि 90 इसी में साइंगे और आपकी वो कोश्चन सौल हो जाएंगे ठीक है ऐसा हम आसा करते हैं उसके बाद ट्याफर कर देखेंगे दैन क्वांटम मैकनिक शुरू करेंगे या थर्मोड आनमीस दोनों में कोई शु करेंगे जम का जेश्ट का और फिर टाइफर का और फिर आधर टॉप यह से चलता रहेगा तो अभी तब मेरे चैनल पे अगर नहीं है सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर दोगेजी शेव कीजिए लाइक कीजिए दोस्तों के साथ और मिलता हैं सब तक के ताटा मुआ अपने खाल रखे और त्यारी करते रहें